Hi everyone, जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, यहाँ पर लिखा हुआ है doggy dog, तो चलिए जानते हैं doggy dog का क्या मतलब होता है, well मैं आपको बता दूँ जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, एक dog, दूसरे dog को खा रहा है, तो वैसा बिल्कुल इसका मतलब नहीं होता है, इसी लिए जानना जरूरी है कि इसका exact meaning क्या होता है और इसको आप कहाँ पर use कर सकते हो, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में, यह एक ऐसी situation को describe करता है, जिसमें जो लोग हैं, वो successful होने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, मतलब अगर किसी को harm भी हो रहा होगा, उ वो भी वो करने से नहीं डरिनगे, आज कल का जो competition है, जो एक cut-throat competition होता है, जिसमें आपको अपने, जो competitor होता है, उसको एकदम अलग करना होता है, तब ही आप जीत सकते हो, तब ही सकसिस्फुल हो सकते हो, तो आप सकसिस्फुल हो, उस चीज़ को बोला जाता है, dog-y-dog, dog, तो यह जो world इतना easy नहीं है, यहां कुछ भी करना इतना easy नहीं है, बहुत ज़्यादा competition है, और आपको आगे निकलने के लिए, successful होने के लिए, आपको बाकी लोगों को हटाना पड़ेगा, तो इसका मतलब यही होता है, dog eat dog, और world में ऐसा बहुत हो रहा है, I hope आपको समझ होगा, फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में, okay